दोस्तों, हमारा मार्केट गिरने को बिल्कुल तैयार खड़ा था, लेकिन दो दिग्गजों ने कसम खा रखी है कि हम मार्केट को गिरने नहीं देंगे। पहला दिग्गज एल एन टी है और दूसरा महारथी रिलायंस है। रिलायंस अभी जियो फाइनेंस के रिजल्ट से बाहर निकला ही था कि भैया Reliance Retail को लेकर एक के बाद एक अच्छी खबरें आने लगी हैं। दोस्तों, आप देख लीजिए, कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी एक बिलियन डॉलर का निवेश करने जा रही है Reliance Retail में। इस प्रकार Reliance Retail की जो साइज है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर के लगभग पहुंच गई है। कंपनी भी भाई साहब प्रॉफिट मेकिंग है, अन्य रिटेल कंपनियों की तरह नहीं है कि भैया जी लॉस कमा रहे हैं, नहीं, प्रॉफिट कमा रहे हैं, प्रॉफिट में बढ़ोतरी भी हो रही है। आप स्वयं देख लीजिए कि इनका रेवेन्यू बढ़ा है बीस परसेंट और प्रॉफिट बढ़ा है अठारह परसेंट। तभी तो भैया जी पिछले साल सऊदी अरब और यूएई के जो इन्वेस्टमेंट बैंक्स हैं उन्होंने निवेश किया, सऊदी सॉवरेन फंड्स ने, यूएई के संप्रभुत्व फंड्स ने निवेश किया और आज कतर से पैसा आ रहा है। चूंकि ये बड़े-बड़े फंड हाउस पैसा लगा रहे हैं तो विश्वास जगता है। रिलायंस का शेयर दो परसेंट ऊपर है। अब रिलायंस ऊपर है तो निफ्टी को गिराने की ताकत किसमें है, आप बताओ। पॉइंट ये है कि आज नहीं तो कल Reliance Retail का डिमर्जर होगा। जब तक ये डिमर्जर की पॉसिबिलिटी सामने खड़ी है तब तक रिलायंस टूटेगा, इसकी संभावना कम से कम हमें दिखाई नहीं दे रही है। इसलिए दोस्तों हमारी रिलायंस के चार्ट पर नजर है। महालक्ष्मी जी का जैसा आदेश होता है उसके अनुसार हम बराबर खरीदते बेचते रहते हैं। बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी और आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी, जो दोनों हमने आपको पढ़ाई हुई है AtmanirbharInvestor कोर्सेज के माध्यम से, उनका हम इस्तेमाल करते हैं, हमारे विद्यार्थी भी करते हैं। इसलिए रिलायंस में हम खरीदने बेचने की राय, टिप अथवा रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, जल्दी ही फीस बढ़ने वाली है हमारे तीनों AtmanirbharInvestor futures and option course की। ज्वाइनिंग लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्लिक करके पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा अभी के अभी।